कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए में बैकूल हम लोग पढ़ते हैं छोटा सा टॉपिक है इसको हलके सिच्चे और पांच लाइन में लिखा है लेकिन हम लोग इसका डिटील पढ़ेंगे मतलब कभी में हलका नहीं पढ़ना चाहिए मैं कि हलका होजाता यह देखा जाए तो अगर देखा जाए तो पहली बाता कौ यह रिखना चाहिए कि अगर्णा अगर आप इसकी अकरेंस तो अकरेंस जो हैं यह आप देखें तो सबसे पैदी बाद hearing सिंगल मेंब्रेन बाउंड है यहां सुरू करते हैं लोग इसकी सिंगल मेंब्रेन होती है सिंगल मेंब्रेन बाउंड है कोई डिस्कवरी और वगरा का नाम तो है ने इसमें सिंगल मेंब्रेन बाउंड है इसकी जो सिंगल मेंब्रेन होती है उस membrane को हम लोग tonoplast कहते है आप चाहिए आ लिख ले इसकी जो membrane है उस membrane को हम लोग tonoplast कहते है यह आपने नूट कर दिया नूट कर दिया आपने single membrane bounder tonoplast कहते है अगर हम इसको plant cell or animal cell देखें तो plant cell में जो है इसी याटी ने कहा कि पूरे plant cell का 90% area जो होता है इस cover by बैकूल है अगर plant cell है उसका 90% area बैकूल कवर करती है अगर आपको कोई SSL बनाई गई माली जी यहाँ वर कोई shell है यह shell है यह shell का निपलियस है इसका 90% area बैकूल अकेले कवर करती है मतलब plant cell में बैकूल की size बड़ी होती है आप ऐसे कह सकते हैं अगर हम इसकी animal cell में बात करें अगर हम लोग बैकूल की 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 बात करें बात करें बैकूल के अगर हम लोग इस ट्रक्चर के बारे में बात करें कि इसका PE कर सा है tutto और बइसे माले इंट ढगे लिखें कि उब्ल में से बब कर था यह यह ओवल सेब्ड होती है ब्लाव से रफिं है लिए जूब ले आफ ने लिख दीजेए यहां फिल लिख दीजेए कि इसकी मिम्बेन को टोनो प्लास्ट कहते हैं यह जो एरिया है इस एरिया हो मोग लूमेन कहते हैं मतलब इसके क्रेविटी को हम लोग लूमेन कहते हैं इस लूमेन का जो pH है वो acidic होता है यह देखिए, क्या क्या चीज़े हो गई, मेंब्रेन को टोनोपलाज करते हैं, कर्विटी को लुमिन करते हैं, पी एचस्टीक होता है, इसलिए इसलिए आपने भात धान अपनी है, कि प्लांट सिल में बैकूल जो होती है, बैकूल जो होती है, बैकूल जो फांक्शन है, वो लाइसोसूम जैसा होता है, लाइसोसूम कर नहीं होता है, इसका ध्यान रखें, अब आप यह देखिए, कि माली यह कोई सिल है, आप इससे समझें इस बात को, कि यह सिल है, बोली है, सरसिल है, यह इस सिल का नुकलियस है, यह भी आपने लिख दिया, यहाँ पर क्रोमेटिन है, और अगर आप ले भी तिनी बात कर रहे हैं, तो यह देखिए, इसके अंदर आपने बड़ी से बैकूल बना दिया, यह भी लिख दिया, आप यह समझें, किसमें जो चीजें टांसपर होती है, उन चीजों का कंसंट्रेशन साइटोपलाज में कम होता है, बैकूल में ज्यादा होता है, तो बदा यह कंसंट्रेशन ग्रेडियन की कैसे काम करती है, अगेस्ट काम करती है, तो देखिए, मैटेरियल सार, इस बात में लिख सकते हैं, मेटेरियल्स आर टांसपोर्टेड अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जो भी चीज़ हैं अगेंस्ट आत्र हो your left मं कit यह देखियें, प्लाइट से पड़ी साइच के है याद रखेगा न चिंदि रिखा हैं 90 बाइन शीज न मेंज परसंट आप Olivier है बाइपूल और एनिमल सेर्फ में छोटी साइच की है इस्ट्रक्चर देख लिए ओवल से फेर मेंबरेन बाउंड है क्राविटी को लुमेन कहते हैं इसका पी एचेस्टी होता है यहां पर जो भी मटेरियल भरी रहते हैं उन्हें साइप कहा जाता है यह हमेशा नौनलीवींग मटेरियल होते हैं मतलब इसमो कोई लीविंग चीज नहीं पर होती है आपको यह भी धियादो अब आप यह द्यान दे अगर हम लोग के बात करें के बहुतने हैं तो टाइप, अगर आपर बात करें तो पहला जो टाइप है उसे हम लोग गयस बैइ चाहिँ हो लिग दिया आपने गैस बयकुल मैं आपसे कहूं कि जो प्रोकरीयाटीक सल है प्रोकरीयाटीक करती है यह आप कहेंगे बाइयो येंची उसके लिए responsible कौन है, gas बैकूल है, अगर यह cell है, prokaryotic cell, यह इसका निपलियास है, और यहाँ बैकूल है, इसे हम लोग gas बैकूल कहते हैं, इस gas बैकूल का अगर आपको से कोई function पूछे, तो आप गहें के सर यह gas बैकूल का function है, इस prokaryotic cell को buoyancy देती है, बाद सीमाने help करती है, एक्जांपल लिए लिए बी जी ए, यह इस याटिम नहीं है, लेकिन आपको याद करना है, ब्लोग ने लिए लगी जो पानी पे तैरती हैं, उसका काराउंट से कोई सी बैकूल पाई जाती है, गैस बैकूल पाई जाती है, दूसरा बैकूल यह पहला कहाँ पाई जाती है, अमीबा में लिख दिया आपने, अमीबा में पाई जाती है, अगर आपसे पुछा जाती है, बना बंती कैसे है, यह भी लिख दीजिए, in folding of plasma membrane, in folding of plasma membrane, एक पात और लिख रहे हैं, लिखी दीजिए, analogous to, analogous to, analogous to, intestine of human, analogous to, intestine of, intestine of human, odd detail में चलिए, intestine of human देखिए, क्या होता है, देख बिटा, यह देखो, यह क्या है, यह अमीबा है, यह इसका निपलियस है, यह खाना है, फूड है, यह भी लिख दीजिए, हो क्या रहा है, बताईए, फूड है, दूसरी structure, देखिए, हो क्या रहा है, फू बना दिये अगले फिएकर में योह रहा है दिखमेंटा यह इस तरफ जाता है खाने को अंडल लाता है यह खाना है अब बदाई को निफोल्ड कर रहा है आफ सब दीखे अगर आप धियां से देखें इसके प्लाज्मा मेंब्रेन इंस फूल्ड कर रही है नेक्ट फिगर्म के ये नेक्ट फिगर में आपको ऐसे दिखाई पड़ेगा कि ये ऐसे इन फोल्डी हो जाती है ये इसका नुक्लियस है फूड यहाँ पर होता है ये ये फूड फेगर है अंदर लास्ट फिगर में आप देखेंगे तो ये अमीवा इसे नारवल हो जाता है आप देखिए ध्या Visional Veyicool कों करता है इस फोल्डी आफ लाजमा म्म्रेन और यहाँ पर को क्या रहा है अब देखेंगी करने लुड देखेंगे इने लार्मा इस पैलागा स्रींट इस फूड वहिकूल में है यहाँ पर डाइissance का काम हो रहा है किसका काम हो रहा है benchmark हो काम हो रहा है यह आपको अब बाड़ा दिया तो दे दो हो गया तो पहले तीन आइपडा दिया मैं आपको फुर बाइक पढ़ा दिया और आपको थिसरी ये अनुवागे को नहीं आपको तीक से मैं आप बस्ते इसको सीवित सब्सक्राइक हे तो सबसे पहले है अप्धोर कर दोanton देट के प्रेजेंट इन प्रोटिस्टंस प्रोटिस्टंस में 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 अब आप नान पैथेजोनिक मतलब क्या हुआ ऐसे जिनसे हमको कोई डिजीज नहीं थी नान पैथेजोनिक प्रोटिस्टंस नान पैथेजोनिक प्रोटिस्टंस तो आप इसका अगर एक्सपानेशन देखें तो अगर वेटा आपने अभीवा पढ़ा होगा अमीवा में जो एल वेखुल कसंख्या दो अगर आप इसे जो फ्रेश वाटर में पाई जाते हैं और जैसे हमको कोई रोग नहीं होता प्रोटिस्टंस से उनमें जो है कांटेक्ट एल वेखुल पाई जाती है एक कमेंट ओ लिखिए अगर आपको लिखना है तो आप यह लिखिए अपसें अपसेंट इन अपसेंट इन पैथेजोनिक अपसेंट इन पैथेजोनिक एंड पैथेजोनिक एंड अपसेंट इन पैथाजोनिक एंड मेरा इन प्रोटिस्टंस ऐसे प्रोटिस्टंस मेरे इन प्रोटिस्टंस ऐसे प्रोटिस्टंस जो समुदरी पानी में पाई जाते हैं और जिससे हमको रोग होता हमें contact table बेकुल नहीं पाई जाती है तो यह contact table का concept है पहले आप यह समझ दीजिए अगर आप इसका explanation करें example देखें example देखें amoeba को अगर आप देखें amoeba में अगर आप explanation देखें तो amoeba की सेल में बचा ऐसे आप amoeba बनाते हैं इसमों निकलियस बनाते हैं और यहाँ CB बनाते हैं contact table बेकुल तो यह contact table बेकुल हो contact table बेकुल इसलिए पढ़ सकते हैं तो क्योंकि it can contact or relax it can contract or relax यह contact and relax हो जाती इसलिए इसको contact table बेकुल क answer कैसे रिफंट को अगर अगर आप पारा मीशीम देखते हैं तो आपको इसका फंक्षन क्या है तो अगर आप इसका फंक्षन देखें तो यह देखें इसका है help in excretion and asmoregulation help in excretion and asmoregulation मतलब जो काम हमारी kidney का है आप समझे इस बात को जो हमारी काम kidney का है वही काम contictile bacul का है asmoregulation and excretion का यह इस याटी ने लिखा हुआ है जैसे example अगर आप देखें साइद आपको यह बास समझ माँआगा है कि example आप समझे कि अगर यह amoeba है amoeba है और आप contictile bacul function देखें इस amoeba को अगर आपने fresh water में डाल दिया माली जै आपने amoeba को fresh water में डाल दिया तो मैं आप से पुछो fresh water कैसा solution है तो आप कहेंगे sir fresh water जो है hypotonic solution है कैसा solution है hypotonic solution है solution है तो यह जो CB है contictile bacul जो है यह swell कर जाएगी यह दिखें ठीक इसी तरह से amoeba को अगर आपने marine water में डाल दिया मतलब सभूदरी पानी में डाल दिया marine water में डाल दिया तो यह marine water कैसा solution है आप कहेंगे sir यह तो hypertonic solution है कौँसा solution है hypertonic solution है मैं आप से पूछूँ कि cybertonic solution में क्या होगा आप कहेंगे sir यह तो यह shrink कर जाएगी मतलब contactile bacul shrink कर जाएगी एक कुस्चन देखिए आपके दिमाग में कभी contactile bacul concept नहीं पिख़एगा इन्होंने कुस्चन दिया कि यह water है yaks है यह एक water है जिसको y कहते है यह ameva है हमने इसको इस पानी में डाला और फिर इस पानी में डाला जब हमने इस पानी में डाला तो यहाँ पर इसकी cv दिख रही थी मतलब इसकी contactile bacul हमको दिख रही थी लेकिन यहाँ पर जब थी तो यहां इस पानीमे डाला यहां पॉल सभी क्या हो गई, है डिसके और हुपीयर हो गई, मतलब खराद मुझे एकषिवी दिख रही थी यय की थ tी नोलब ह है यस लेन अग चैजक को फिर फिर्श हो गई तो इस और ह्वी से दिखने लगी मेरी माटर में डालते हैं तो अभी बाद की खतम हो जाएगी लेकिन अगर आप मेरी में से फ्रिस्ट में डालते हैं तो सीवी फिर से दिखाई पड़ेगी इसका मलब सीवी का फ्रॉंक्षन क्या है? हेल्प इस्कृषिशन एंड आस्पो रेगलेशन यह आपको समझना है और इसके पात आप एक बात इसे और ने कर सकते हैं अमीवा और एंट इवीवा में डिफरेंस क्या है? अमीवा से डिजीज नहीं होती है क्योंकि फ्रिस्ट वाटर में पाई जाता है लेकिन एंट इवीवा से डिजीज होती है CB नहीं पाई जाती है, contact L बैकूल नहीं पाई जाती है, लेकर amino भी पाई जाती है एक last देखिए, इसका contact L, चौथी CB देखिए आपने को देखी, मैंने यहां लिखा है, बैकूल का नाम सैब बैकूल है तो sap बैकूल क्या कहते हैं, simple सी बात है, sap बैकूल इस्टे कहते हैं, it distorts cell sap, सीधा लिखिए परिशान मत होई है, it distorts cell sap, तो जो cell sap को इस्टोर करता है, उसे हम लोग शैप बैकूल कहते हैं, यह concept दिखें, अगर हम आपसे function of बैकूल पूछें, function of बैकूल पूछें, तो इसी आदी माँ मिला लीजेगा, एक तो यह, it distorts, इसी आदी मिलाएगा, it distorts, पहला, water, it distorts water, फिर देखें, excretory product, excretory product, excretory product, pigments, pigments, etc. यह चीज़ें CB स्टोर करते हैं, water स्टोर करते हैं, एक्स्टिर्टी प्रोडक्ट स्टोर करते हैं, पिग्मेंट से स्टोर करते हैं, इस चकपर आप एक बात लिख सकते हैं, अगर आप चाहें, बड़ी पेंसे लिखें, CB is analogous to kidney, मतलब जो काम हमारी body में kidney का है, अमीवा भी का CB का है, CB मतलब contactile backhole का है, इस तरह से आप देखें, तो अमीवा में CB एक पाई जाती है, अमीवा में अगर पानी जाता आता है, तो फैल जाती है, तो उसे हम लोग diastole कहते हैं, कि CB diastole condition में है, और जब अमीवा को आप marine water में डालते हैं, तो स्रिंग कर जाती है, तो कहते है कि अभीवा की CB है, वो systolic condition में है, इस तरह से यह आप देखें, यह चार तरह के contactile backhole हम लोग पढ़ते हैं,